तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने ईमेल आईडी को कैसे चेंज कर सकते हैं। जी दोस्तों, आज हम आपको यही बताएंगे कि आप अपने ईमेल आईडी को कैसे चेंज कर सकते हैं। बनाते समय, क्रिएट समय, क्रिएट करते समय बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि कोई भी सारा आता है स्क्रीन पर, वो जो कि अकाउंट उससे क्रिएट कर लेते हैं और उन्हें बाद में प्रॉब्लम आती है, उनमें बहुत सारे जो कि नोटिफिकेशन आती है। तो आप उसे कैसे ईमेल आईडी को चेंज कर सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको यही बताएंगे कि आप अपने फेसबुक का email ID kaise change कर सकते हैं। तो आपको क्या करना होगा, पहले नंबर आपको फेसबुक को ओपन करना होगा। तो चलिए हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाती है। आने से पहले मैं आपको पूरी वीडियो में आपको पूरी जानकारी दूंगा कि आप कैसे ईमेल आईडी को चेंज कर सकते हैं। तो आपसे एक रिक्वेस्ट, अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी कॉल पर प्रेस कीजिए ताकि कोई भी वीडियो तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज हम जानेंगे कि कैसे हम अपने फेसबुक का अकाउंट चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने फेसबुक को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ आपको थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिलती है, आपको यहाँ थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करते हैं नीचे की और आ जाना है। आने के बाद आपको क्या करना होगा, सेटिंग प्राइवेसी पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ आपको सेटिंग प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिलती है, तो आपको सिंपली इसी पर क्लिक कर देना होगा। जैसे क्लिक करते हैं तो आपको फिर एक यहाँ जो कि सेटिंग का ऑप्शन मिलती है, तो आपको क्या करना होगा, सेटिंग वाले ऑप्शन पर यहाँ क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन का एक आपको फीचर मिल जाती है। यहाँ ऐसे देखिएगा तो बहुत सारे आपको फीचर मिल जाती हैं, तो बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होती है। तो मैं उनको कहना चाहता हूँ कि आप पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर ही क्लिक कीजिएगा। तो चलिए हम पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर ही क्लिक करते हैं। तो आप जिसे क्लिक करते हैं तो यहाँ आपका पूरी जो कि बायो हिस्ट्री यानी पूरी आपको इन्फॉर्मेशन आपकी आ जाती है। तो आपका पहले नंबर, फर्स्ट नंबर आपका यहाँ नाम आ जाती है। उसके बाद आपको यहाँ आपको मिल जाती है contact information, identity notification, manage account, आपको यहाँ बहुत सारे मिल जाती है। तो हमें यहाँ मैनेज अकाउंट पर क्लिक कर देना होगा। तो हमने जैसे क्लिक करते हैं तो हमारा यहाँ ओपन होकर आ जाएगा। आने के बाद यहाँ आपको देखिए क्या कर रहा है, यहाँ आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको एक पासवर्ड डालना होगा, जो कि आपका वही पासवर्ड डालना होगा जो कि आप इसे जब लॉगिन करते समय जो कि पासवर्ड डालते हैं तो आपको वही पासवर्ड डालना। डालने के बाद यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। के बाद यहाँ आपको क्या करना होगा, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन पर यहाँ क्लिक कर देना होगा। तो हमने जैसे ही क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद यहाँ आपको ईमेल आईडी आ जाती है। जो भी हमारा देखिए यहाँ एक मोबाइल नंबर आपको यहाँ शो करने लगा और यहाँ एक ईमेल आईडी, जो भी हमारा ईमेल आईडी है तो हम इसे चेंज करना चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा, हमें ईमेल आईडी एड्रेस पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ आपको नीचे का एक ऑप्शन मिलती है ऐड ईमेल एड्रेस, यहाँ आप चेंज करने के लिए इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जिसे आप क्लिक करते हैं तो आपको ये क्या कह रहा है, पहले नंबर तो आपको कह रहा है कि आप अपना ईमेल आईडी जो कि ये पुराना वाला आपको डाल देना है और टू में जो कि आपको वही वाले जो कि यहाँ कंफर्म के लिए आपको डाल देना है ईमेल आईडी। दोनों डालने के बाद यहाँ आपको एड्रेस पर क्लिक करते हैं तो आपका ये जो कि ईमेल आईडी चेंज हो जाएगा। आप जो भी ईमेल आईडी रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। तो हमारी वीडियो में दी हुई जानकारी पूरी इन्फॉर्मेशन में आपको पूरी समझ गए होंगे। तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर नेक्स्ट अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक बाय बाय।